नमस्कार साथियों, the newly launched Mahindra Thar का आप ये Earth Edition देख रहे हैं। ये जो कलर है ये गोल्डन जैसा देखने पर लगेगा आपको, लेकिन ये साथियों एक गोल्डन कलर नहीं है, ये मैटी कलर में थार ने, महिंद्रा ने लॉन्च किया है साथियों। ये Earth Edition एक off road, proper off road के लिए यहाँ पर यूज़ किया है। और फ्रंट में क्या चेंजेस है, रियर में क्या चेंजेस है और इंटीरियर में क्या बदलाव, वो हम आपको बता दें। सबसे पहले चाबी देखिए, कुछ इस तरीके से एक सेंट्रल की और एक प्लेन की, दो की देखने के लिए मिल जाएंगी। यहाँ पर जब आप इसका फ्रंट का लुक देखेंगे तो वही आपको यार यहाँ पर डी आर एल्स देखने के लिए मिल जाएंगी, टर्न ऑन इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएंगे, प्रीमियम यहाँ पर नेट डिज़ाइन वाली यहाँ देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसकी जाली यहाँ पर लगी है, साथ में हेलोजन बल्ब वाले यहाँ पर आपको हेडलैम्प्स देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ में जो मेजर बदलाव है, जो मेन चेंजेस है वो यहाँ पर देख सकते हैं। जो ग्राफिक्स आप देख रहे हैं यहाँ पर, यही है इसका मेन चेंजेस, यानी कि फुल्ली ऑफ रोड के हिसाब से बनाई है। यहाँ पर अर्थ का, अर्थ की बैचिंग है, Earth Edition है साथियों यार। ये अभी हाल ही में फाइव डोर लॉन्च होना है थार की, लेकिन उससे पहले ये वाला एक न्यू वेरिएंट इसने निकाल दिया महिंद्रा ने, लेकिन ये फोर बाय फोर ही आएगा, ये रियल व्हील ड्राइव वाले वेरिएंट में अभी नहीं है फिलहाल में। बयालीस लीटर का फ्यूल टैंक और सोलह के एम पी एल तक का आपको डीजल में माइलेज देने वाली है साथियों यार। ब्लैक कलर के डोर हैंडल और ब्लैक कलर के ओ आर वी एम इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएंगे साथियों यार। ये इसका टॉप वेरिएंट है और इसकी जो प्राइस है वो चालीस हज़ार रुपये नॉर्मल वाले वेरिएंट से ज़्यादा होने वाली है साथियों यार। थार जानी जाती है अपने बेस्ट ग्राउंड क्लियरेंस के लिए। यहाँ पर आपको दो सौ छब्बीस एम एम का थार में ग्राउंड क्लियरेंस होने वाला है, तो सड़कों से एक ऊंची होने वाली है गाड़ी यार साथियों। इस कलर में एक खासियत है साथियों, ये मिट्टी के कलर की है तो ये गंदी आपकी नहीं होगी, जल्दी मतलब गंदी नहीं दिखाई देगी। तो ऑफ रोड में इसका प्रॉपर यूज़ करेगा जो भी, तो यार एकदम मैट कलर ही है उसका, तो फिर इस हिसाब से मैट ज़्यादा नहीं लगेगी आपको देखने पर। और रियर का जो लुक है यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि एलईडी टेल लाइट है, यहाँ पर आपको डबल विशबोन सस्पेंशन यहाँ पर दिए हैं, ग्रे एलॉय व्हील और यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक रियर में देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ में दो सौ पैंतालीस पैंसठ और यहाँ पर सत्रह इंची का टायर है रेडियल। और यहाँ पर जो ओ आर वी एम है उसमें थार की बैचिंग है, यहाँ पर जैसे ओल्ड वेरिएंट में होती थी साइड पैनल पर थार की बैचिंग है। और फ्रंट के टायर की बात कर लें तो दो सौ पैंतालीस पैंसठ और यहाँ पर भी सत्रह और यहाँ पर ग्रे कलर के अलॉय व्हील, फ्रंट में आपको ventilated disc, double wishbone suspension, four by four की बैचिंग है। यहाँ पर देख सकते हैं दोनों ही टायर का साइज सेम होने वाला है। तो इंटीरियर हम आपको दिखा देते हैं। तो जैसा कि इसका गेट है उसमें भी ब्राउनिश कलर की यहाँ पर ड्यूल टोन गेट है, यहाँ पर देख सकते हैं बैचिंग यहाँ पर है कुछ इस तरीके से, और बोतल होल्डर है, साउंड इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। और साथ में हाइड्रोलिक स्टीयरिंग के साथ आती है थार तो खैर, लेकिन स्टीयरिंग में भी आप देख सकते हैं ब्राउन कलर का यहाँ पर मतलब जो कॉम्बिनेशन है रियर का, यहाँ पर चाहे हम एसी के वेंट्स के यहाँ देख लें या फिर इसके स्टेयरिंग बार में देख लें, यार हर, हर जगह पर यहाँ पर ब्राउन कलर की यहाँ पर बेचिंग है, तो एक हटके लगता है, स्पेशल एडिशन इसको हम कह सकते हैं। इसमें आपको सिक्स ट्रांसमिशन देखने के लिए मिल जाएंगे, आर्मरेस्ट आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। और जो इसकी सीट है वो भी यहाँ पर ड्यूअल कलर कॉम्बिनेशन के साथ आती है, जिसमें आपको ब्राउन टाइप का जो कलर है यानी कि बाहर के कलर से ये मैच हो रही है साथियों यार, ये वाली चीज़ है। यहाँ पर ये मैनुअल मॉडल आप देख रहे हैं, ये देख सकते हैं आप, इसमें तीन पेडल है, ये मैनुअल वाला वेरिएंट है, हाइड्रोलिक स्टीयरिंग है। ये जो सीट है ये आगे पीछे ऊपर नीचे चारों ही तरफ आपकी हो जाएगी। और साथ में इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देख लेते हैं क्या होने वाला है, यानी कि इसकी मीटर में कितने फंक्शंस होने वाले हैं। तो चाबी यहाँ से हम इंसर्ट कर देते हैं, मैनुअली स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ से जो इसका क्लस्टर है वो एनालॉगिक और डिजिटल देखने के लिए मिलेगा। चालू करेंगे तो थार की बेचिंग आएगी। यहाँ पर क्या बता रहा है, जैसे कि हिल कंट्रोल, एबीएस का sign, two trip meter, average fuel consumption, average speed consumption, distance to empty, low fuel warning, door adjust warning, adjustable cluster brightness के साथ गियर शिफ्ट इंडिकेटर, और यहाँ पर आपको वाटर टेम्परेचर वगैरह सारी ही चीज़ें जो है नेसेसरी वो इसमें आपको दिखा देगा। फिर ट्रिप मीटर की बात कर लें, ऑडियो यहाँ पर देख सकते हैं, इंजन चेक वगैरह सारी चीज़ें आपको बता देगा, क्रूज कंट्रोल वगैरह भी इसमें मिल जाएगा। स्टीयरिंग माउंटेड की है तो उसकी मदद से आप जो है इसके मीटर को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सिक्स इंचेस का यहाँ पर इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, यानी कि इसका म्यूज़िक प्लेयर जिसमें आप aux, A M, F M, Bluetooth connectivity, voice command feature से लेकर सारी ही चीज़ें जो नेसेसरी होती हैं उनको आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर बैक का कैमरा देख सकते हैं और जो एसी है वो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा साथियों यार। तो जो यहाँ पर फिनिशिंग है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी बढ़िया लगती है। यहाँ पर हैज़र्ड लाइट, यहाँ से आप इसकी पार्किंग लाइट जला सकते हैं, हिल कंट्रोल यहाँ से ऑन कर सकते हैं। तो सारी ही चीज़ें यहाँ पर हैं। और टाइप सी का सॉकेट है और यहाँ पर नॉर्मल सॉकेट है और यहाँ पर सिक्स ट्रांसमिशन के साथ फोर व्हील ड्राइव है, तो नीचे में आपको फुल फोर व्हील ड्राइव का मिल जाएगा। और यहाँ से आप इसकी चार दो पावर विंडो आगे की एडजस्ट कर सकते हैं। ग्लव बॉक्स है वो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होने वाला है, छोटा ग्लव बॉक्स इसमें दिया है ब्लैक कलर और गोल्डन कलर के फिनिश के साथ। जो इसका इंटीरियर है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है और जो सीट की कुशनिंग है वो आरामदायक होने वाली है। पीछे में आपको दो हेडरेस्ट, आगे में दो हेडरेस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे, आर्मरेस्ट पीछे में देखने के लिए मिल जाएंगे, तो आरामदायक होने वाली सीट की कुशनिंग बढ़िया है। ऊपर हम आपको दिखा देते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक केबिन की लाइट पीछे में आपको देखने के लिए मिल जाएगी, एक केबिन की लाइट आपको आगे में देखने के लिए नहीं मिलेगी, यानी कि बीच में ही एक केबिन की लाइट इसमें दिखाई देगी साथियों। यार रूफ आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हार्ड टॉप रूफ इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा साथियों। और थार जानी जाती है अपनी मजबूती के लिए, तो जैसा कि इसकी सेफ्टी की बात कर लें तो उसमें आपको दो air bag, A B S, E B D, brake assistant, hill program और सारी ही चीज़ें जो हैं इसमें वो आपको देखने के लिए मिल जाएंगी साथियों। और फाइव स्टार क्रैश टेस्ट में रेटिंग है एन सी ए बी में, और बनाया जाता है इसको ऑफ रोड के लिए, तो इसकी जो सस्पेंशन की क्वालिटीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होती है। तो कितनी भी आप इसको रश ड्राइविंग करें और कितनी भी आप गड्ढे और दचकों में चलाएं तो आपको दिक्कत इसमें नहीं जाएगी यार। और रियर का आप लुक देख सकते हैं, कम्पैक्ट वाला फील आपको कराएगी रियर में आपको यहाँ पर।
ये जो गेट है इसको आप इस तरीके से खोल सकते हैं और सीट को आगे की फोल्ड कर सकते हैं, पीछे की सीट को आगे फोल्ड कर सकते हैं और थोड़ा सा स्पेस यहाँ पर हो जाता है। अभी ये गेट खोलने की जगह नहीं है, नहीं तो हम इसको खोलते। खैर, आपको कैसा लगा थार का ये स्पेशल एडिशन यानी कि Earth Edition मित्रों कमेंट में जरूर बताना। और आपको क्या लगता है फाइव डोर वाली जो थार है वो कब तक लॉन्च होगी मित्रों, ये बड़ा सवाल है, ये जरूर बताना मित्रों कमेंट में। आपको क्या लग रहा है अप्रैल तक लॉन्च हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी। आज के लिए इतना ही मित्रों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। बहुत बहुत धन्यवाद।